फ्रेंड्स, तो मैं आज आपको बताने वाला हूं कि किसी भी डॉक्यूमेंट, चाहे Aadhar card, कोई भी डॉक्यूमेंट का photocopy kaise kar सकते हैं, वो भी किसी भी printer से। तो आपको टेंशन नहीं लेना, मैं आज आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा दम सही से बताऊंगा कि आप अपना कोई भी डॉक्यूमेंट, चाहे Aadhar card, कोई भी डॉक्यूमेंट हो, वो आप अपना photocopy kaise kar सकते हैं। किस तरह आपको Aadhar card रखेंगे तो आपका photocopy होगा, चाहे किस तरह कौन डॉक्यूमेंट आप रखेंगे तो आपका अच्छा से photocopy निकलेगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि मैं स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि कैसे कैसे ये होगा, चाहे photocopy होगा, आप कैसे रख सकते हैं। तो चैनल को Like और Subscribe जरूर करिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलिए बिना वक्त बर्बाद किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप अपने printer के पास आ जाइएगा। आप मेरा देख सकते हैं इप्सन एल बत्तीस ग्यारह है। तो सबसे पहले आप अपना printer को ऑन कर लीजिएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं पावर का बटन होगा, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करते ही हमारा printer कुछ आवाज़ करेगा इस तरह से। और आप देख सकते हैं इसके बगल में आपको दो तीन बटन और दिया हुआ है। तो मैं इससे इसका भी बता देता हूँ इसका क्या यूज होता है। इससे आप ब्लैक एंड वाइट photocopy निकाल सकते हैं। और ये जो है आपका कलर निकालने के लिए है। और ये है आपका printer को कभी आपका हार्ड रीसेट, कभी कभी बीच बीच में आपका printer दस पंद्रह दिन पे हार्ड रीसेट मांगता है, तो ये हार्ड रीसेट करने में आपका ये काम करेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लाइट अगर ब्लिंक करने लगे यहाँ पे, तो ब्लिंक करने लगे तो आप समझ जाइएगा कि हमारा इंक ख़त्म होने पे है। और पेज वाला जो साइन देख रहे हैं, अगर ये लाइट ब्लिंक करने लगे तो आपका पेज समझ लीजिए कि फंस गया है printer के अंदर में। और पेज आपको कहाँ से डालना है, चलिए मैं आपको पेज डालने के लिए बता देता हूँ। पेज आप यहाँ से डाल सकते हैं और डालने के बाद इसको लगा दीजिएगा। और हमारा पेज निकलेगा कहाँ से, तो आप इसको खींच के बाहर निकाल दीजिएगा, आपका पेज यहाँ से निकलेगा। अगर आपका पेज फंस गया तो आप अपना पेज को कैसे निकालेंगे, अगर आपका पेज printer में फंस गया है तो इसको ऑन कर लीजिएगा, खोल लीजिएगा। खोलने के बाद इसको हल्का उठाइएगा। उठाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका पेज फंसा हुआ रहेगा। आप इसको हल्का हल्का खींच के आप अपना पेज को यहाँ से निकाल सकते हैं। और उसके बाद फिर से इसको जैसे था वैसे ही लगा दीजिएगा। लगाने के बाद इसको लगा दीजिएगा। अब मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप इंक डालना चाहते हैं तो आप अपना इंक कैसे डाल सकते हैं। इंक डालने के लिए आपको कॉर्नर में आ जाना है। इको टैंक आप देख सकते हैं लिखा हुआ है। इसको खोलने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे चार डब्बा है। आपको इस तरह से खोल के यहाँ पे इंक डालना रहता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सब में बोतल, सीधे बोतल ही फिल होता है इस सब में। आप यहाँ पे देख सकते हैं ब्लैक का है, येलो का है, मजेंटा का है, सियान का है। तो आपका यहाँ पे लिखा हुआ रहता है कि कौन डिब्बा में कौन सा इंक डालना है। इंक डालने के बाद आप यहाँ से इसको लगा दीजिएगा। अब मैं आपको बता देता हूँ कि अब Aadhar card का photocopy kaise kar सकते हैं। तो इस printer का सेटिंग है, आप इस printer में इस साइड आपको अपना कोई भी डॉक्यूमेंट इस साइड से रखना पड़ता है। अगर आप दूसरा printer में, कोई कोई printer में इस साइड से डॉक्यूमेंट रखने का सेटिंग रहता है, तो आप अपना printer के अनुसार देख लीजिएगा कि आपको कहाँ से रखना है Aadhar card और कैसे रखना है। तो चलिए मैं अपना Aadhar card पहले इस साइड रख देता हूँ। रख देने के बाद अपना लगा दीजिएगा। लगाने के बाद आप ब्लैक एंड वाइट निकालना है तो ब्लैक एंड वाइट पे आप एक बार क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करते ही हमारा देखिए printer आवाज़ करने लगेगा।
हमारा पेज वहाँ से जाएगा, यहाँ से निकलेगा हमारा पेज। तो आप देख सकते हैं हमारा पेज यहाँ से निकल गया है। आप देख सकते हैं कि हमारा photocopy कितना अच्छा से निकल गया। कभी भी पेज को खींचिएगा नहीं, खींचने से क्या होता है आपका पेज फंस जाता है, चाहे आपका photocopy ख़राब हो जाता है। फिर इसको घुमा के इस तरह से बाएं साइड रख दीजिएगा और रखने के बाद लगा दीजिएगा। आप printer को पहले शांत होने दीजिएगा, जब तक आवाज़ कर रहा है तब तक नहीं दाबिएगा, दाबने से फिर आपका क्योंकि photocopy नहीं लेगा। printer शांत हो जाएगा तो फिर से एक बार ब्लैक एंड वाइट पे आप क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक कर देंगे तो हमारा फिर से वहीं से पेज जाएगा और यहीं से निकलेगा हमारा photocopy होके। तो आप देख सकते हैं हमारा photocopy निकल गया है। आप पेज को खींचेगा नहीं, जैसा कि मैं आपको बताया हूँ। आप देख सकते हैं हमारा photocopy है कितना अच्छा से हो गया है। तो आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे से समझ गए होंगे। धन्यवाद।